आज संत वाणी में गुजरात के प्रसिद्ध संत पानबाई का एक पद लेने जा रहे हैं। पानबाई का जन्म अठारह ईस्वी में हुआ। कब उसका निर्वाण हुआ ये कोई नहीं जानता है, लेकिन ये बात सर्वविदित है कि पानबाई की गुरु गंगाबाई, गंगा सती है और गंगा सती राज का संबंध राजघराने से है। और जैसे मीरा राजघराने से संबंध रखती थी, बाद में वो भक्त हो गई, ऐसे ही पानबाई, पानबाई की जो गुरु गंगा सती है राजघराने से संबंध रखती है। उसके पति का नाम है कहल सिंह, वे भी संत हैं और वे पति ही नहीं बल्कि वो गंगा सती के गुरु भी रहे। तो पहले कहल सिंह विदा हुए, इसके बाद अब बड़ी अद्भुत बेला है, अद्भुत घड़ी है, पानबाई के गुरु गंगा सती विदा ले रही है, शरीर का त्याग कर रही है। पानबाई वर्णन कर रही है कि एक संत कैसे शरीर का त्याग करता है और गंगा सती शरीर का त्याग करते हुए वो क्या लक्षण दिखाई दे रहे हैं, वो क्या कर रही है, इसका बड़ा ही मनोहारी वर्णन पानबाई ने किया है। कहती है, एटली सिखामन दई। अब शरीर का त्याग कर रही है गंगा सती, लेकिन अपनी शिष्या को उस समय भी सीख दे रही है, उस समय भी उपदेश दे रही है। संत हर क्षण अपने शिष्य को कभी अपने वचनों से, कभी अपने कृत्य से उपदेश देता रहता है, सिखावन देता रहता है। तो क्या सिखावन दे रही है? एटली सिखामन दई, यह सीख उसने पानबाई को दिया। और चित्त संकेलियों ने और अपनी चेतना को सिकोड़ लिया, अपनी चेतना को समेट लिया। तो कैसे किया? बालियों पद्मासन रे, शरीर छोड़ रही है तो पद्मासन में वो बैठ गई। इसका ये अर्थ नहीं कि सारे संत पद्मासन में ही शरीर छोड़ते हैं। शरीर छोड़ने का भी अपना अपना तरीका होता है और कई संतों ने पद्मासन में अपना अपने शरीर का त्याग किया है। उस परंपरा में एक नाम और है, वो है गंगा सती, पद्मासन में बैठ गई है। और क्या उसने किया है? मन वचन ने स्थिर करी दिधूरे, और अपनी चेतना को, अपने मन को उसने ओंकार में स्थिर कर दिया है। वचन ओंकार को कहते हैं, उस ओंकार में अपनी चेतना को उसने स्थिर कर दिया। और ये सीख केवल पानबाई के लिए नहीं है, बल्कि हम सब जो विदा लेते हैं शरीर से मृत्यु की बेला में, हम सब के लिए एक महाशिक्षा है कि शरीर का त्याग कैसे करना है ताकि हम मुक्त होकर के यहाँ से विदा हों। इसके लिए भगवान कृष्ण कहते हैं, ओमित्येकाक्षरम ब्रह्म, ओम इति, ओम ही ब्रह्म है, ओम इति एकाक्षरम ब्रह्म। वह जो एक ओंकार सत्यनाम है वही ब्रह्म है। छांदोग्य उपनिषद का ऋषि भी कहता है ओम इति ब्रह्म या ओम ही ब्रह्म है। तो क्या करना है? उस पर ध्यान देना है, उसका रसपान करना है। कहते कबीर साहब राम रस पियारे। तो अब मृत्यु के बेला में ओंकार के रस का पान करो, उसको ग्रहण करो। ओम इति एकाक्षरम ब्रह्म व्याहरन, उसको ग्रहण करो, उसका रस पान करो। और माम अनुस्मरन, कृष्ण यहाँ ब्रह्म भाव में प्रतिष्ठित है, कहते हैं कि ब्रह्म को याद करो। ब्रह्म को कैसे याद करो? ओम का स्मरण करो, नाद का श्रवण करो, और नाद का श्रवण करते हुए नाद के स्रोत के रूप में ब्रह्म को याद करो, ब्रह्म का स्मरण करो। तो कृष्ण क्या कहते हैं? यह प्रयाति त्यजम देहम, और इस प्रकार जो देह का त्याग करता है, ओंकार का श्रवण करते हुए जो देह का त्याग करता है, तो क्या होता है उसका? स्वयाति परमाम गतिम, वह परम गति को प्राप्त करता है, वो परम विश्राम को प्राप्त करता है, वह मुक्ति को प्राप्त करता है। कहती है पान बाई, चित्त जेनुम प्रसन्न रे, कह रही है कि मैंने देखा कि गंगा सती बिल्कुल प्रसन्न है। ऐसा नहीं कोई मृत्यु की कोई पीड़ा है कि अब मृत्यु में लोग अक्सर जब मृत्यु में प्रस्थान करते हैं तो डरते हैं और पीड़ित रहते हैं, लेकिन नहीं, करे कि गंगा सती बहुत ही प्रसन्न है, उसको कोई दुख नहीं है कि हम शरीर छोड़ रहे हैं। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, जिस मरनी से जग डरे आ मेरो मन आनंद, कब मरी हो कब भेंटी हो पूरन परमानंद। कबीर साहब कहते हैं जिस मरने से सारा जग डरता है, मैं बड़ा आनंदित हूँ। मैं तो सोचता हूँ कब वो मृत्यु आए और कब मैं परमानंद को प्राप्त करूँ। कहती है पान बाई, भाई रे चित्त संवेदन सर्वे मटादि दिद्धुम। कहती है कि अय मित्रों, मैंने देखा कि गंगा सती ने क्या किया, अपनी जितनी वृत्तियां हैं, जितनी जितने भाव तक हैं, उन सबको उसने मिटा दिया। कुछ भी उत्तेजना नहीं थी उस समय, परम शांति की स्थिति थी।
जिसके लिए पतंजलि कहते हैं योगा चित्त वृत्ति निरोध। जैसे समाधि में चित्त की सारी वृत्तियां समाप्त हो जाती है, तो एक तरह से गंगा सती समाधि ले रही है, उसकी मृत्यु उसकी समाधि है और सारी वृत्तियों को उसने मिटा दिया है। कहती है पानबाई, लागी समाधि अखंड रे, और वह मृत्यु नहीं, वह तो अखंड समाधि की वेला है, वो समाधिस्थ हो गई जैसे, जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं शब्द निरंतर से मन लागा। वह जो गूंज निरंतर हो रही है उससे कबीर साहब कहते हैं कि मेरा मन लग गया, मन उसमें लीन हो गया। और मलिन वासना त्यागी और उठत बैठत कबहू न टूटे, ऐसी तारी लागी साधो सहज समाधि लगी। उसी बात को पानबाई कह रही है कि ठीक उसी तरह गंगा सती को समाधि घटित हो गई। कहती है पानबाई, महादशा प्रकटित घड़िए रे। कहते उस घड़ी में महादशा, अद्वैत को महादशा कहते हैं, अद्वैत घटित हो गया, आत्मा और परमात्मा का परम मिलन घटित हो गया। और कहते हैं ने अंतर रहु नहीं लगार, भाई रे ब्रह्म रूप जनिवर्ती बन गई, अद्वैत घटित हो गया और ब्रह्म में उसका चित्त रमण करने लगा। जिसके लिए शंकराचार्य कहते हैं ब्रह्मणि रमते चित्तम यस्य नंदति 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 एवं, ब्रह्म में जिसका चित्त रमण करता है उसके समान आनंद नहीं है, नहीं है, नहीं है। तो कहती है पानबाई कि भाई रे ब्रह्म रूप जनि बरती बनी गई ने और अंतर रहे हो नहीं लगार रे। लगार मोह को कहते हैं। कहते हैं उसका कोई मोह दुनिया से नहीं रहा, जगत से नहीं रहा, संबंधों से नहीं रहा, वो मोहातीत हो गई है। जिसके लिए गुरु अर्जुन देव जी कहते हैं काम क्रोध लोभ मोह मन लीना, अब बंधन काट मुकुट गुरु कीना। कहते हैं कि ये जो लगार है, जो मोह है, ये जगत से जो संबंध है, काम क्रोध लोभ मोह मन क्रोध, इसमें ही मन लगा रहता है। लेकिन वाह रे मेरा गुरु, उसने इन सारे बंधनों को काट करके मुझे मुक्त कर दिया। यही स्थिति उस समय गंगा सती की है। कहती है पान भाई, सुरताय शून्य मा जैने वास की धेने, अपनी सुरति को, अपने ध्यान को गंगा सती ने क्या किया है, शून्य में लगा दिया है, उस निराकार में लगा दिया है। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं शून्य मंडल में घर किया बाजे शब्द रसाल। उस शून्य आकाश में वो कहते हैं कि हमने अपना घर बना लिया है और बहुत ही मधुर शब्द की गुंजार हो रही है जहाँ, और रोम रोम दीपक भया प्रगटे दीन दयाल, और दिव्य आलोक छा गया है पूरे निराकार में, और ऐसा लगता ब्रह्म का चरण कमल प्रकट हो गया है।
कहती है पान बाई, थया अरस परस एक तार रे। फिर क्या किया गंगा सती ने कि अरस, अरस कहते हैं गगन को कहते हैं, ब्रह्म को कहते हैं, और परस कहते हैं फर्श को, जो आत्मा है उसको कहते हैं। कहते हैं ब्रह्म और आत्मा को उसने बिल्कुल एक तार कर दिया है, बिल्कुल मिला दिया है। जिसके लिए बिहार के दरिया साहब कहते हैं, पल पल प्रेम गहो पद पंकज और देखो अर्ध निशान। कहते हैं हर पल प्रेम सहित ब्रह्म का चरण कमल देखो, आ देखो अर्ध निशान, और गगन को देखो। अर्ध कहते हैं गगन को कहते हैं, और एक ध्वजा फहरा रही है और उसको देखो, जो आत्मकण है उसको कह, ध्वजा कह रहे हैं। और कहते कहे दरिया जाके आड़ अटक नहीं, रमयई संत सुजान। और कहते हैं वहाँ जाने में कोई आड़ अर्थात रोक नहीं है, कोई अटक, कोई अटकाव नहीं होता संतों को। और सीधे जैसे आकार है संसार, यही तो अटकाव है, यही तो आड़ है, संतों को कोई अटकाव नहीं होता। और फिर वहाँ जा कर के वे रमण करते हैं, संत उस गगन मंडल में रमण करते हैं। कहती है पान भाई, भाई रे नाम ने रूप ने मटी गई उपाधि ने। कहती है कि उस समय गंगा सती की क्या स्थिति है, वो सारा नाम मिट गया, रूप मिट गया, यही तो अहंकार है। नाम और रूप तो ही अहंकार है, वो नाम रूप ये सारा अहंकार उसका मिट गया, कोई बाहरी पहचान अब उसकी नहीं है, वह निराकार से मिलकर के एक हो गई है। जिसके लिए भीखा साहब कहते हैं, भीखा केवल एक है और कीर्ति में भयो अनंत। कहते परमात्मा एक है, और फिर नाम और रूप के कारण अलग अलग होने के कारण संसार में अनेक रूप धारण किया है। बंदर में बंदर हो गया, हाथी में हाथी हो गया, चींटी में चींटी हो गया, मगर है तो ब्रह्म ही। और एक है आत्म सकल घट यह गति जान ही संत। एक ही आत्मा को, एक ही परमात्मा को, सारे घटों में वही विद्यमान है, मगर इस गति को, इस भेद को केवल संत जानते हैं। और वरती लागे इंडथी पार रे। और गंगा सती की जो वृत्ति है वह उस पिंड के पार, शरीर के पार वो उसकी वृत्ति लगी है, अर्थात आकार के पार, निराकार में उसकी वृत्ति लगी है। कहती है पान भाई, गंगा सतीनु शरीर पड़ी गयो ने। और इस तरह गंगा सती ने अपने शरीर का त्याग कर दिया और मली गयो हरिमा तार रे। और फिर उसकी चेतना गोविंद में मिल गई। जिसके लिए गुरु अर्जुन देव जी कहते हैं, सूरज किरण मिले जल का जल हुआ राम। जैसे सूरज और किरण का मिलन हो रहा हो, अथवा जल का जल मिल रहा हो, एक जल दूसरे जल से मिल गया हो, आ ज्योति ज्योति रली, आत्मा की ज्योति परमात्मा की दिव्य ज्योति से मिल गई, संपूर्ण थी आराम, और आत, आत्मा उस ब्रह्म में विलीन हो गई। संत वाणी को यहीं विराम देते हैं।
नॉलेज।